Students, welcome to my YouTube channel online learning. आप देख सकते हैं एक नवंबर से कॉलेजेस में ऑनलाइन कक्षाएं शुरू हो जाएंगी। ये तो मैं बहुत टाइम से आपको बताते आ रही हूँ। आज कुछ और अपडेट्स है। शेड्यूल हो रहा है तैयार, किसी ऐप की ज़रूरत नहीं होगी और ना और मेन चीज़ असाइनमेंट होगा ज़रूरी। तो चलिए ये न्यूज़ देख लेते हैं। कॉलेजों की online classes में असाइनमेंट भी तैयारी हुई तेज, शेड्यूल हो रहा है तैयार। एक नवंबर से शुरू होनी है ऑनलाइन पढ़ाई। कॉलेजों में एक नवंबर से शुरू होने जा रही ऑनलाइन पढ़ाई की तैयारी तेज हो गई है। नए सत्र को लेकर उच्च शिक्षा विभाग ने दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। इस बार online classes का स्वरूप काफ़ी हद तक बदला रहेगा। प्रिंसिपल क्लासेस की मॉनिटरिंग करेंगे, समय समय पर क्लास का निरीक्षण करने भी जाएंगे। इस बार ऑनलाइन क्लास में स्टूडेंट को 10-10 मिनट का असाइनमेंट भी दिया जाएगा। इससे स्टूडेंट्स की पढ़ाई में रुचि बढ़ेगी। इस संबंध में प्राप्त जानकारी के अनुसार उच्च शिक्षा विभाग ऑनलाइन पढ़ाई को लेकर सक्रिय हो गया है। उच्च शिक्षा विभाग घनश्याम देवांगन जी ने के निर्देश अनुसार सभी कॉलेजों के प्राचार्यों को ऑनलाइन क्लास के शेड्यूल बनाने के निर्देश दिए गए हैं। ऑनलाइन कक्षा शुरू होने से पहले शेड्यूल उच्च स्कूल एजुकेशन का पोर्टल रिकॉर्डेड स्टडी मटेरियल के लिए ही उपयोग होगा। उसमें भी हायर एजुकेशन का अलग पेज बना हुआ है। उच्च शिक्षा विभाग की admission director admiral additional director Chandan Sanjay Tripathi ने बताया कि लॉकडाउन के दौरान वीडियो, ऑडियो, लेक्चर तथा प्रेजेंटेशन तैयार कराए गए हैं। इसका बेहतर उपयोग नए शिक्षा सत्र में होगा। ये सभी समरी स्कूल शिक्षा विभाग के पोर्टल पढ़ाई तुम्हारे द्वार में अपलोड है। अब यहाँ देखेंगे सत्र को लेकर सक्रिय। कोरोना के चलते एडमिट सत्र 2020-21 काफ़ी पिछड़ा हो गया पिछड़ गया। ऐसे में नए शिक्षा सत्र 2020-21 को ही कायवात चल रही है। इसके क्रम में कोर्स कम करने के पिछले दिनों विशेषज्ञों की समिति भी बनाई गई है। समिति को स्नातक स्तर के कोर्स को लेकर इसी माह अनुशंसा देने कहा गया है। सरल प्लेटफॉर्म का उपयोग देख सकते हैं यहाँ पे उच्च शिक्षा विभाग के अनुदारी ने बताया कि ऑनलाइन कक्षाओं के लिए किसी ऐप या प्लेटफॉर्म का बंधन नहीं होगा। टीचर अपने स्टूडेंट्स के साथ चर्चा करके व्हाट्सएप ग्रुप बनाकर या फिर जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म उचित होगा उपयोग कर सकते हैं। प्रचार टाइम टेबल बनाकर ऑनलाइन क्लास की मॉनिटरिंग करेंगे। समय समय पर ऑनलाइन क्लास की निरीक्षण भी करेंगे। असाइनमेंट होगा ज़रूरी हिस्सा। कॉलेजों की ऑनलाइन पढ़ाई में असाइनमेंट ज़रूरी होगा। असाइनमेंट दिए जाने के पीछे अधिकारियों का तर्क यही है कि ऑनलाइन पढ़ाई में स्टूडेंट्स की रुचि बढ़े बढ़ेगी। दो तीन क्लास के बाद दस मिनट का असाइनमेंट शेड्यूल तय किया जाएगा। असाइनमेंट को पूरा करके स्टूडेंट्स तय पर टीचर को वापस भेजेंगे। इससे इस बात का मूल्यांकन भी होगा कि स्टूडेंट विषय को समझ पा रहा है कि नहीं। असाइनमेंट आपसी संबंध शैली का भी हो सकता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने कॉलेजेस से रिलेटेड वीडियोस तो बहुत सारे बनाए हैं कि online classes शुरू होगी और ये छत्तीसगढ़ के मोस्टली सभी कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ में स्टार्ट हो जाएंगी। शेड्यूल बहुत जल्द जारी हो जाएगा, एक नवंबर से क्लासेस स्टार्ट होंगी, बस इस बात को ध्यान में रखिए। मेन चीज़ है अभी सिलेबस में कुछ ना कुछ परसेंट का रिडक्शन होगा, ये भी बहुत जल्दी जारी करेगी उच्च शिक्षा विभाग। सरल प्लेटफॉर्म का उपयोग होगा या फिर आपको किसी ऐप की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, व्हाट्सएप के थ्रू आपकी पढ़ाई हो सकती है। ये आपके उस कॉलेज के रिस्पेक्टिव टीचर्स आपको अपडेट करेंगे। बट मेन इंपॉर्टेंट चीज़ असाइनमेंट होगा ज़रूरी, असाइनमेंट भी ज़रूरी हिस्सा है, मैं भी इस चीज़ को मानती हूँ, क्योंकि online class में पढ़ाई करना इतना आसान नहीं है, बच्चे बोर फील करते हैं और मेंटली डिस्टर्ब भी होने लगते हैं। मैंने खुद छोटे बच्चों को देखा है, वो तो छोटे बच्चे हैं, आप बड़े हैं फिर भी आपके साथ ऐसा होगा, इसीलिए असाइनमेंट ज़रूरी है ताकि बीच में ब्रेक रहे तो आप उस असाइनमेंट को करें और आप online class में पढ़ाई करने के लिए अपना इंटरेस्ट दिखाएं। और उम्मीद मैं यही करती हूँ कि हर स्टूडेंट्स online class में अपने आप को प्रिपेयर करना शुरू कर चुके होंगे, क्योंकि एक नवंबर से स्टार्ट होनी ही है क्लासेस। एनी how इस बात को जान लीजिए। सिलेबस क्या होगा, टीचर्स कैसे पढ़ाएंगे, क्या होगा, ये उन ये आपको वो कॉलेजेस अपडेट करेंगे। आपको सिर्फ खुद को प्रिपेयर करना है कि online classes में क्या-क्या चीज़ें ज़रूरी है उसे ध्यान में रखना है और online classes के लिए अपने आप को प्रिपेयर करते चलिए। असाइनमेंट्स भी होंगे, इसीलिए online class में जो भी पढ़ाया जाएगा उसे सीरियसली पढ़ने की कोशिश करिएगा, क्योंकि तभी आप असाइनमेंट्स दे सकते हैं, कंप्लीट कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं, अभी दसवीं और बारहवीं या क्लास टेन और ट्वेल्व के जो सीजी बोर्ड के असाइनमेंट्स आए हैं, वहाँ पे भी बच्चों ने क्या सोचा था, जो बुक के पीछे क्वेश्चन है वही आएंगे, ऐसा नहीं है। वहाँ पे उनका प्रेजेंस ऑफ माइंड को जज किया गया है क्वेश्चंस दे के। क्वेश्चन के लेवल काफ़ी हद तक अच्छे हैं, बट स्टूडेंट्स जिन्होंने सीरियसली वीडियोस लेक्चर देखे होंगे सिर्फ वही उस असाइनमेंट को कंप्लीट कर पाए होंगे। इसीलिए मैं आप लोगों को यही एडवाइस दे रही हूँ, देना चाहती हूँ, जो अभी इस ईयर में कॉलेज में एडमिशन ले चुके हैं या लेने वाले हैं, अपने आप को मेंटली प्रिपेयर करिए। 1st नवंबर से online classes स्टार्ट हो जाएंगी।
Online classes में सीरियस रहना है आपको, क्योंकि असाइनमेंट्स आपको ही कंप्लीट करने हैं। तो आई होप इस वीडियो में मैंने जो भी कुछ बताया आप लोगों के लिए थोड़ा बहुत helpful होगा। तो मेरे इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स तक शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें आगे की वीडियो के अपडेट्स के लिए। Thank you so much for watching this video and अभी तक जिन्होंने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है, थैंक यू सो मच.